Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ पनीर आटा मोमोज़ की रेसिपी। काफ़ी हेल्दी और टेस्टी होते हैं ये मोमोज़। जो रेगुलर मोमोज़ होते हैं उन्हें मैदे से बनाया जाता है, जो कि हमारी सेहत के लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होते। तो इसलिए आज मैं मोमोज़ बनाने के लिए आटे का इस्तेमाल करूँगी। तो चलिए देख लेते हैं इसे कैसे बनाना है। काफ़ी क्विक सी रेसिपी है और टेस्टी भी बनते हैं। तो सबसे पहले हम आटा लगा कर तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर दो कटोरी आटा ले लिया है। नॉर्मल जो आटा होता है जिससे हम चपाती बनाते हैं वही लिया है मैंने। इसी कटोरी से नाप करके मैंने दो कटोरी ले लिया है। और जो आटा है आपको थोड़ा सा मोटा नहीं लेना है, पतला सा ही इस्तेमाल करना है। और देखिए अभी मैंने इसके अंदर नमक ऐड कर दिया है, साथ ही साथ मैंने इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल भी ऐड कर दिया है, ताकि ऑयल डालने से जो आटा है हमारा स्मूथ बने, नमक डालने से जो फीका फीका सा टेस्ट ना आए। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर जो पानी होता है वो डालकर हम एक सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे, जैसा हम रोटी के लिए लगाते हैं वैसा ही आटा लगा लेंगे। और थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे ढककर हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जब तक जो हमारा आटा है फूल कर सेट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने आटा लगा लिया है। अब मैं इसे ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देती हूँ। और इसी बीच में जब तक हमारा आटा सेट होता है हम फिलिंग बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई के अंदर मैंने देसी घी डाला, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करेंगे। आप चाहे तो यहाँ पर सनफ्लावर ऑयल या फिर ऑलिव ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने देसी घी ऐड किया है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर देखिए एक प्याज ले लिया है, मीडियम साइज़ का प्याज था जिसको बिल्कुल बारीक चॉप किया है। और साथ ही में देखिए यहाँ पर ग्रीन बीन्स जो होती हैं वो ली हैं, उन्हें भी बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। साथ ही में इसमें मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च भी डाल दी थी, उसको भी चॉप कर लिया था। आप अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जो खाना पसंद करते हैं, जो आपको टेस्टी लगती है। मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च, बीन्स और प्याज का इस्तेमाल किया है। साथ ही में अब देखिए मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग, और थोड़ी सी काली मिर्ची डाल दी है, लाल मिर्ची डाल दी है। और ये देखिए मैंने यहाँ पर चाट मसाला डाल दिया इसके अंदर, और थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। और सारी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो फ्लेवर है काफ़ी अच्छा आ जाए। और नमक जो है मैंने यहाँ पर रेगुलर नमक यूज़ नहीं किया है, पिंक सॉल्ट का इस्तेमाल किया है, जो कि हमारे लिए काफ़ी हेल्दी होता है, वेट लॉस के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। साथ ही में देखिए नमक मैंने पनीर डाल दिया है यहाँ पर, करीब सौ ग्राम के करीब ये पनीर है, जिसको मैंने हाथ से क्रश कर लिया था, वो ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम। अगर कोई मोटी सी गांठ होगी तो उसे स्पून की हेल्प से तोड़ देंगे। और जब तक कि हमारा जो स्टफिंग है बिल्कुल ड्राई नहीं हो जाती, हमें इसे पकाना है। ड्राई होने के बाद जो स्टफिंग है हमारी बनकर रेडी हो जाएगी और गैस फ्लेम को हम बंद कर देंगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो जो पनीर है वो रबड़ी हो जाएगा और खाने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर स्टफिंग जो है हमारी बनकर तैयार हो गई है। इतनी देर में हमारा जो आटा है वो भी सेट हो गया है। तो एक बार फिर से नीड कर लेंगे इसको। थोड़ा सा नीड करने के बाद हम इसके छोटे छोटे पेड़े तोड़कर तैयार करेंगे। जितना बड़ा आप मोमोज़ बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से जो पेड़े हैं वो बना लीजिए। यहाँ पर मैंने जो मोमोज़ का साइज़ है थोड़ा सा बड़ा ही रखा है, इसलिए मैंने थोड़ी सी बड़ा पेड़ा तोड़ा है। यहाँ पर देखिए मैंने सारे पेड़े तोड़कर तैयार कर लिए। अब इनकी पतली पतली शीट्स बनाएंगे।
आप चाहे तो जो रोटी बेलने वाले हैं, शीट बनाने वाले, थोड़ी सी पतली भी बना सकते हैं, हल्की सी मोटी भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टीमर की जो प्लेट होती है उनको सभी को ऑयल से चिकना करके रख लिया है और ताकि जो मोमोज़ होंगे वो चिपके नहीं। अब थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और पतला सा शीट बेल लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा इसको मीडियम साइज़ का ही रखा है, ज़्यादा पतला नहीं रखा है, लेकिन अगर आप चाहे तो बिल्कुल पतला जो है बना सकते हैं आटा मोमोज जो होता है उससे। तो देखिए यहाँ पर ये बेल लिया है मैंने। अब इसके अंदर हम जो स्टफिंग है हमारी वो फिल कर देंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच के करीब जो स्टफिंग है वो डाल दी है। आप चाहे तो स्टफिंग की जो क्वांटिटी है थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन इतनी भरे कि आराम से जो आपका मोमोज़ है वो फिल हो जाए, टूटे ना, स्टफिंग निकल कर बाहर ना आए। नहीं तो कई बार क्या हो सकता है, फट सकता है मोमोज़। तो इसलिए आप स्टफिंग जो है इनफ रखें, ना ही ज़्यादा कम ना ही ज़्यादा ज़्यादा भरे। तो देखिए यहाँ पर एक मोमोज़ बनकर तैयार हो गया। इसी तरीके से हम सारे मोमोज़ जो है बनकर बनाकर तैयार कर लेंगे। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी शेप के जो मोमोज़ हैं बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो तीन तरीके के जो मोमोज़ हैं वो बनाए हैं। आपको जो भी इनमें से पसंद है वो मोमोज़ ट्राई कर लीजिए। ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर दो तरीके के मोमोज़ बना लिए हैं। मैं आपको एक तरीका और बता देती हूँ। काफ़ी ईजी है ये, दोनों तरफ से उठाएंगे, फिर दूसरी दोनों तरफ से उठाएंगे और इस तरीके से आपस में स्टिक कर देंगे जो हमारा आटा है। तो हमारी मोमोज़ की शेप जो है बनकर तैयार हो जाएगी। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे मोमोज़ जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं और मैंने स्टीमर में पानी डालकर उसे भी गर्म होने के लिए रख दिया है ताकि जो हमारे मोमोज़ हैं जल्दी से बन जाए। तो देखिए यहाँ पर प्लेट्स को अरेंज कर देंगे हम और इसे मीडियम फ्लेम पर 9 से 10 मिनट के लिए हम पकाएंगे। चेक करके देख लीजिए 9 से 10 मिनट में जो मोमोज़ थे मेरे पक गए थे। अगर आपको लग रहा है कि अभी भी थोड़े से कच्चे हैं तो 2-3 मिनट के लिए और इन्हें पका सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने प्लेट्स लगा दी है और मैंने 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी। तो यहाँ पर देखिए 10 मिनट हो गए हैं, जो मोमोज़ पक गए हैं, मैंने उन्हें प्लेट में निकाल लिया है। काफ़ी शाइनी और ट्रांसपेरेंटी से हो गए हैं ये, अच्छे से पक गए हैं, चिपक भी नहीं रहे हैं, यानी कि जो हमारे मोमोज़ हैं बनकर तैयार हैं। आप चाहे तो इन्हें ऐसे ही खा सकते हैं या फिर इन्हें थोड़ा सा क्रिस्पी भी कर सकते हैं। तो उसके लिए एक पैन में हल्का सा घी डालिए और उसमें जो हमारे मोमोज़ हैं उन्हें सेक लीजिए दोनों तरफ से। ऐसा करने से काफ़ी क्रिस्पी जो मोमोज़ है बनकर तैयार हो जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से सारे मोमोज़ जो है पैन के अंदर डालिए और पलट पलट कर दोनों तरफ से क्रिस्पी कर, कर लीजिए। काफ़ी टेस्टी मोमोज जो है इस तरीके से बनकर तैयार होंगे। ये स्टेप जो है कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ से जो हमारे मोमोज़ हैं सिक कर तैयार हो गए हैं, पलट देते हैं इन्हें और दूसरी तरफ से भी इन्हें सेक लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर देखिए मैंने सारे मोमोज़ जो हैं सेक लिए हैं। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा भी क्रिस्पी कर सकते हैं या फिर इतना भी रख सकते हैं। अगर आप फ्राइड मोमोज़ खाना चाहते हैं तो इन्हें फ्राई करके फ्राइड मोमोज़ भी बना सकते हो और बढ़िया सी चटनी के साथ इसे सर्व कीजिए। तो ये देखिए हमारे जो मोमोज़ हैं बनकर तैयार हैं। उम्मीद करती हूँ आपके रेसिपी जो है पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching.